इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। LDD Bioscience Penthorum Sedoides Dilution एक होम्योपैथिक मेडिसिन है जो नॉर्मली सर्दी जुकाम की कंडीशन के लिए डिसाइड की जाती है। यह जलन पैदा करने वाली, लगातार रहने वाली खांसी से राहत दिलाने में हेल्प करता है और इसमें सूजन रोधी गुण होते हैं जो श्लेष्मा झिल्ली की सूजन को कम करने में हेल्प करते हैं। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, इसका यूज मेनली नाक की श्लेष्मा झिल्ली की सूजन के लिए किया जाता है। दो, यह चिड़चिड़ेपन और नासिका पोस्ट से जुड़ी पुरानी बीमारियों के लिए एक उपाय के रूप में काम करता है जो नम और कच्चे लगते हैं। तीन, यह यूस्टेशियन ट्यूब और श्लेष्मा झिल्ली में परेशान करने वाली कंडीशंस को रोकने में हेल्प करता है जो बैंगनी और ढीली हो जाती है और गुदा और मलाशय में खुजली और जलन के साथ ज्यादा स्रावित होती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और साथ ही अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।